हेलो दोस्तों, आज की वीडियो में हम बात करेंगे Accuracy और Precision में क्या फ़र्क होता है। तो डेफिनेशन देखते हैं। Accuracy मतलब the closeness of measurements to the true या फिर एग्जैक्ट वैल्यू, और Precision मतलब the closeness of measurements to each other. अब इस एग्जाम्पल के थ्रू समझने की कोशिश करते हैं इन दो टर्म्स में क्या फ़र्क होता है। अब आपने मेले में ये गेम देखा होगा जिसमें आपको तीन बुलेट्स दी जाती है और उससे आपको निशाना लगाना होता है, ठीक है। तो ये पहला मिस्टर accurate बट इम्प्रिसाइज, इस ये क्या करता है, पहली बुलेट ये यहाँ पर मारता है, ठीक है, दूसरी यहाँ और तीसरी यहाँ पर। तो ये accurate है। accurate क्यों है? क्योंकि पहली बुलेट इसकी जहाँ पर लगनी चाहिए थी निशाने पे वहीं पर लगी है, लेकिन ये precise नहीं है। precise मतलब क्लोज क्लोज, ठीक है, ये तीन बुलेट्स एक दूसरे के क्लोज क्लोज नहीं है, तो ये इम्प्रिसाइज है, लेकिन accurate है, जहाँ पर लगनी थी वहीं पर लगी है। अब ये वाला mister precise but inaccurate, ये क्या करता है, तीनों बुलेट्स एक दूसरे के क्लोज क्लोज मारता है, ठीक है, लेकिन accurate नहीं है। accurate क्यों नहीं है? क्योंकि ये जहाँ पर लगनी थी वहाँ पर नहीं लगी, लेकिन एक दूसरे के क्लोज लगी, इसलिए precise है, लेकिन accurate नहीं है। अब इस इंसान को देखते हैं, मिस्टर इनएक्यूरेट एंड इम्प्रिसाइज। अब ये accurate भी नहीं है और precise भी नहीं है। accurate क्यों नहीं है? क्योंकि जहाँ पर लगनी थी वहाँ तो नहीं मारी, एक यहाँ पर, एक यहाँ पर, एक यहाँ पर, तीनों क्लोज क्लोज भी नहीं है, ठीक है, इसीलिए ये इम्प्रिसाइज इनएक्यूरेट। और ये वाला देखो अब, ये मिस्टर शूटर है, sharp shooter sniper, mister accurate and precise. अब ये शार्प शूटर, इसको भी तीन बुलेट दी जाती है, सेम गन सेम बोर्ड, लेकिन तीनों बुलेट ये जहाँ पर लगनी थी वहीं पर लगती है इसकी, और तीनों एक दूसरे के करीब करीब लगती है, ठीक है। तो ये accurate भी है, जहाँ पर लगनी थी वहीं पर लगी, और precise भी है क्योंकि तीनों एक दूसरे के करीब करीब है। तो इसी के साथ आपको समझ आ गया होगा यार कि Accuracy और Precision में क्या फ़र्क होता है। आपका वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।